नमस्कार शिक्षक साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube चैनल ISHANK EDUCATION में। साथियों, E shikshakosh पोर्टल पर सभी स्टूडेंट का मार्क स्टेटमेंट एंट्री करना है। ये कैसे करना है इसका वीडियो मैंने पहले ही डाला हुआ है, जिसको आप जाकर देख सकते हैं। बहुत सारे साथी का कमेंट आया था कि एब्सेंट स्टूडेंट का क्या करना है और किसी स्टूडेंट का अगर गलत मार्क चढ़ गया है तो उसको कैसे सुधार करना, करना है। चलिए लाइव डेमो के साथ इन दोनों समस्या का समाधान देखते हैं। और हाँ, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मेरा एक व्हाट्सएप ग्रुप है जिसका नाम है शिक्षा संदेश, उनको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक कमेंट में है। यहाँ पर मैंने क्या किया है कि अपने स्कूल का जो आईडी है उनको मैंने लॉगिन करके रखा हुआ है। इतना तक तो हमको लगता है सबको आता ही होगा, जो कि अपने, अ, स्कूल आईडी को फिर सेलेक्ट करना है, उसके बाद फिर डैश कोड देना है, पासवर्ड दे के फिर कैप्चा डाल के अपना स्कूल आईडी को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद जो सबसे पहला समस्या है कि अगर जो एब्सेंट हो गया जो बच्चा, उनको क्या करना है। तो जैसे यहाँ पे क्या करते हैं, मार्क चढ़ाते हैं। यहाँ पर देखेंगे स्टूडेंट इनरोलमेंट में जाएंगे, यहाँ पर थ्री लाइन है उसको टच करेंगे, स्टूडेंट मार्क है उसको क्लिक करेंगे। फिर आगे देखेंगे कि जैसे जो भी स्टूडेंट है, यहाँ पर परीक्षा का प्रकार सेलेक्ट कर लेंगे, हाफ ईयरली, वर्ग सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर वर्ग मैंने आठ सेलेक्ट किया हुआ है। सेक्शन अगर है तो सेक्शन सेलेक्ट करके सर्च कर देंगे। सर्च करेंगे तो आपके, अ, जो जिस क्लास का आप, अ, सेलेक्ट किए रहिएगा वो उस क्लास का सभी स्टूडेंट का लिस्ट आ जाएगा। यहाँ पर देखिए कि सभी स्टूडेंट का आ गया है। जैसे कि ये अमित कुमार है, अंशु कुमारी है। यहाँ पर इस क्लास में मैंने केवल नौ स्टूडेंट का एंट्री किया हुआ है। अगर इसमें अगर कोई सब्जेक्ट में कोई नंबर चढ़ाना है तो फिर क्या करना है, ये तो ये तो एंट्री कर दिया गया है, ये सबमिट भी हो गया है ये नौ स्टूडेंट का, लेकिन फिर भी अगर कोई मार्क छूट गया है या मार्क गलत एंट्री हो गया है तो उसके लिए यहाँ पर आप देखेंगे कि एक ऑप्शन बना हुआ है एक्शन का। यहाँ पर एक्शन, जिस भी स्टूडेंट का में समस्या है उसकी, उसके सामने देखेंगे कि यहाँ पर एक पेंसिल का चिन्ह बना हुआ है, उस पेंसिल वाले चिन्ह पे क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे, जैसे यहाँ पर मैथ में अड़तीस नंबर है, इंग्लिश में छियालीस नंबर है, तो उसको अगर मान लीजिए सुधार करना है तो यहाँ से आप इसको सुधार कर सकते हैं। और फिर सुधार करने के बाद यहाँ पर ग्रीन कलर में अपडेट बटन है, उस पर क्लिक करके उस स्टूडेंट के डाटा को अपडेट कर देंगे। अब चलिए दूसरी समस्या की ओर चलते हैं कि दूसरी समस्या है कि जो एब्सेंट स्टूडेंट है उनका क्या करना है। जैसे कि अगर, अ, वर्ग आठ की ही बात करें तो हम अपने, अ, क्लास के वर्ग आठ के और भी बच्चों का मैं एंट्री करूँगा तो यहाँ पर स्टूडेंट एनरोलमेंट में जाना है, फिर इस लाइन पर टच करके इसको बंद कर लेना है। फिर यहाँ पर अपना वर्ग सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आर्ट सेलेक्ट कर लिया है मैंने, अगर सेक्शन है तो सेक्शन सेलेक्ट कर सकते हैं और नीचे में सर्च का जो बटन बना हुआ है उस पर क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ पर सर्च का बटन क्लिक करते हैं। यहाँ पर नीचे देखेंगे तो बहुत सभी, सभी स्टूडेंट का यहाँ पर आ जाएगा। अब जिस भी, जिस भी स्टूडेंट का अगर सब्जेक्ट टैग में अगर समस्या है, जैसे कि यहाँ पर अभिषेक कुमार है तो इसका सब्जेक्ट टैग अगर में समस्या है तो यहाँ पर आप सब्जेक्ट टैग कर सकते हैं और नीचे में सबमिट का बटन है उस पर क्लिक करके उस सब्जेक्ट का टैग को कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि अगर जिस स्टूडेंट का मैंने फाइनल सबमिट कर दिया है उसका भाष यानी सब्जेक्ट हम चेंज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, तो उसके लिए यहाँ पर हम चलिए देखते हैं। अमित कुमार का मैंने एंट्री कर दिया हुआ है और अमित कुमार का अगर हम सब्जेक्ट टैग करने की कोशिश करते हैं तो देखेंगे कि यहाँ पर सबमिट का ग्रीन कलर का बटन नहीं आता है। इसका मतलब ये हुआ कि जिस भी स्टूडेंट का अगर मैंने फाइनल सबमिट कर दिया है मार्क डाल करके, उनको हम सब्जेक्ट नहीं बदल सकते हैं। अब हम देखेंगे कि जो स्टूडेंट एब्सेंट है उनको क्या करना है। जैसे, जैसे एंट्री करना है, यहाँ पर ऐड में जाते हैं। ऐड में जाने के बाद फिर से क्या करते हैं कि एग्जाम का प्रकार सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद फिर क्लास में जाते हैं। क्लास यहाँ पर मैंने आर्ट सेलेक्ट कर लिया है, सेक्शन सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद सर्च करना है। सर्च करेंगे तो फिर जो भी स्टूडेंट का अगर एंट्री नहीं हुआ रहेगा उन सब का यहाँ पर आ जाता है सभी नंबर डालने के बाद। चलिए हम बात करते हैं कि एक स्टूडेंट है अभिषेक कुमार, ये एब्सेंट है। क्या करना है, सभी का नंबर डाल देना है और इनका छोड़ देना है। नंबर छोड़ देंगे और इसके बाद जब हम ऑल सेलेक्ट करेंगे तो ऑल सेलेक्ट यहाँ पर क्लिक करके, यहाँ पर मैंने क्लिक किया है, ऑल सेलेक्ट कर लेना है। ऑल सेलेक्ट करने के बाद मान लीजिए अभिषेक एब्सेंट है तो यहाँ पर क्लिक करके इसको क्या किए हैं कि अनटिक कर दिए हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये टिक नहीं है। फिर चलिए हम अब, अब बात करते हैं आगे कि कोई और भी स्टूडेंट है, जैसे कि ये है आयुष कुमार यादव, अगर ये भी एब्सेंट है तो यहाँ पर क्लिक करके मैंने उनको देखेंगे कि अनटिक कर दिया हुआ है। और फिर जा कर के क्या करेंगे, नीचे में जब देखेंगे सबमिट का बटन है उस पर क्लिक करेंगे। इसी तरीके से हम एब्सेंट स्टूडेंट को एंट्री करेंगे। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।